प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ का पाठ तेरह सुनहली का कुआँ के दीर्घ प्रश्नोत्तर पर विचार करेंगे। कुआँ खोदते समय सुनहली को किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? कुआँ खोदते समय सुनहली के परिवार के सदस्य, पति और बेटों ने उसका मजाक उड़ाया। गांव का प्रत्येक आदमी उस पर हंस रहा था। जब सुनहली ने दृढ़ होकर कुआँ खोदना शुरू किया तो उसके बेटे और पति ने उसका साथ दिया। दोपहर तक जितना गड्ढा खोदा गया, आंधी ने उस गड्ढे को वापस भर दिया। अब रात को गड्ढा खोदना शुरू किया और उसकी मिट्टी दूर फेंक कर आने लगे। इस तरह वे दिन की गर्मी से भी बच गए और काम को सफल होते देख गांव वालों ने उसका सहयोग देना शुरू किया। मिट्टी गीली है तो शायद इस जगह पानी भी होगा। इस पंक्ति का भाव यह है कि जब सुनहली पानी भरकर घर की ओर जा रही थी तो उसे खेजड़े की जड़ में गीली मिट्टी दिखाई दी। यह देखकर सुनहली आगे बढ़ गई, लेकिन कुछ आगे जाते ही उसके मन में विचार आया कि खेजड़े की जड़ में यदि गीली मिट्टी है तो अवश्य ही यहाँ पानी होगा। उसका सोचना सही था, क्योंकि पानी के बिना मिट्टी का गीली होना संभव नहीं था। इसीलिए सुनहली ने अनुमान लगाया था कि मिट्टी गीली है तो शायद यहाँ पानी होगा। कोई सहायता करे या ना, मैं तो खोदूंगी, फिर चाहे महीनों लग जाए। खेजड़े की जड़ में गीली मिट्टी देखकर कुआं खोदने का विचार सुनहली के मन में आया। तब उसने अपने विचार पति और बेटों को बताए तो वे उसका मजाक उड़ाने लगे। किसी को भी इस बात पर थोड़ा भी विश्वास नहीं था कि नरसिंह की ढाणी में पीने का पानी निकल सकता है। लेकिन सुनहली ने अपनी बात पर दृढ़ रहते हुए कहा कि कोई सहायता करे या ना करे, मैं तो खोदूंगी, फिर चाहे महीनों लग जाएं। इस पंक्ति में सुनहली की दृढ़ इच्छा शक्ति का पता चलता है। यह तो आप सबने मिलकर किया है, सबकी मेहनत और एकता का ही परिणाम है जो इतनी शीघ्रता से हम इस कार्य में सफल हो पाए। नरसी की ढाणी में जब कुआं खोदा गया और पानी का स्रोत फूट पड़ा तो लोग खुशी से सुनहली की जय जयकार करने लगे। तब सुनहली ने गांव वालों को कहा कि यह तो आप सबने मिलकर किया है, सबकी मेहनत और एकता का ही परिणाम है जो जल्दी से काम सफल हो पाया। सुनहली का कहने का आशय था कि यदि गांव वाले उसकी सहायता नहीं करते तो कुआं खोदने में महीनों लग जाते।